ये पार्सले है ये इसके उपर डालना लगी हूँ आज दा व्लॉग बड़ाई इंटरस्टिंग है मैं कहा ताड़े सारे नल शेयर करा तुसी भी बनाई हो ते खाई हो ते फिर में दसी हो कि ताड़ी रेसेपी मेरे वर्गी बढ़ी के नई ते मैं कहना सी के आज कालना आज गाणा बड़ाई सुनननों आंदा पे है कि तमना है के तुमको दुलहन बनाए तेरे हाथों पे महंदी अपने नाम की सजाए तेरी लेलें बलाएं तेरे सदके उतारें तमना है के तुमको दुलहन बनाए ति मैं क्या कि ऐ थे बस गाणा ना पहले दिन वास्ते ही उन्दार दूजे दिन गाणा भी बदल जाना थे जिंदगी भी तमन्ना है कि तुमको दुलहन बनाई तुमसे रोटियां पकवाई तुमसे बरतन दुलवाई तुमसे कपड़े दुलवाई अजका व्लोग आपने पूरा देखना है क्योंकि मैं बड़ाई खप खप के बंआया जै ठीक है बड़ाई टाइम लग गया देते मैं ते व्लोग बना बना के पतली हो चलिया एक्सरसाइज दी ते तुसी गल पुछोई ना तो यहां से पंडे पुंडे तोके हमने फिर इंट्रो दे दिया आपको चलें अब आगे चलते यहां से हमारा शुरू हुआ जी असलाम अलेकुम देन सडा स्टार्ट हो गया असी गुनिया एक पेड़े दा आठा मैं कहने यहां नशा पूरा करना हो एते एक पेड़े दा आठा ही बहुत है जिंदगी चे खुशी लबनी हो एते एक पेड़े दा प्राठा ही बहुत है और प्राठा भी मैं कहा सुका सुका बोता विच्च तेल तूल निसी पाना एए इते है यान नो लाग गई पोक एक है दे मुझे भी कुछ बना के दे मैं कहा जी तुसी ते पहला तुसी ते राजे महराजे हो तुसी ते सेर मत्य थे ले आओ तर नाश्टा बना के दे ये तो यहां मैंने यान को वाफल्स और बीन्स ये दिये मैं कहला है फ़ड़ ला है खाला है खबरदार जहून तू बोल लिया ठीक है तो बस जी इसको नाश्टा बना के पकड़ा दिया हमने और ये थे मेरे कुल सी अचार मैं कहाई मैं खामा प्राटे ना खापी लिया ना जड़ ले फिर मैं कहाई चलो जी हून लगी है काम ते ए जड़ा मैं कल ले इसा ना गोश्ट ए ओवे ए जड़ी है ना कीमा और यहां पे है मेरे पास बॉनलेस चिकन ए ना मैं कहाई कुछ बना माइदा आज कोई डिफरेंट टाइप का खाना बनाओ यहां पे मैंने चिकन को दो लिया अच्छी तरह से कीमा जो है यह भी दो किलो है लेकिन मैं एक किलो ही बनाओंगी हाई हाई एकते मैं कहने हैं इन्ही थकावट हो जन्दी है इन्ही जब किसे ने कुट कुट के सत्या नास कीता है मेरी विटामिन डी जड़ी जड़ी ज़ना हो दाते बेड़ा ही घरक हो गया मुक्की गई है किसे पास से है चलो मैं कहीं चलो हो फटा फटा सी गुन लिए आटा यह बननी है टर्किश ब्रेड एमी फलेट जी ब्रेड कोई एड़ी कोई खास नहीं पर मैं कहीं चलो तर ना शेयर कार दा यह जो वर्क टॉप है ना इसको मैंने चंगी तरह साफसूफ कर लिया था सैनिटाइजर से क्योंकि इसके उपर मीट रखा था इस चीज़ दा ना बड़ा त्यान रख्या करो गोश्ट को जो है ना दूसरे खाने के साथ उसका कॉंटेक्ट नहीं होना चाहिए नहीं तो ना बड़ी खराबी पैदा करता है तो इसमें वैसे तो येस्ट भी पढ़ती है उन्हें मेरे कुल है कोई नीसी तो समझो मैं वी रेसिपी जड़ी जड़ी ज़ना फिर एंजी बना चली तो इसमें हमने एक केजी लिया है मैदा और ये बायकाबनेट सोडा जो है वो इसमें जाना है यहां पे मैं दूद को रखनी लगी हूँ चुले के उपर गरम होने के लिए क्योंके इसमें जाना है कोसा कोसा सा दूद तो हमने दूद को मैं ना कोई मिन्या शिन्या कोई नीए नो बस एंजी मैं अंदाजे नल मैं सोचिया कि जिन्नाक मैदा ना मेरे कुल महल 500 ग्राम मैदा मैं लवांगी ओदे नल मैं तुसे समझो के एक कप शायद दूद का जो है ना मैंने इसके उपर रख दिया है कोसा होने के लिए एथे सी लेया है प्लेन फ्लार आवे खोतान मैं वखांदी पहियां बार बार और और इसको 500 ग्राम हमने डालेना है इस थोने सिब पंडे में इसमें आपने डालेना है एक टेबल स्पून सॉल्ट एक टेबल स्पून बायकाबनेट सोड़ा अगर वो नहीं है तो बेकिंग पाडर भी डाल सकते हैं मैं अन्दाजें से besar इसमें दूद निकाला था ना उतना ही डूड जाएगा देखें ओवे को जिदना निकाला था उतनाही गया तो आपका इतना परफेक्ट कभी होजाता है ना चीजों के साथ कितना मेशर करन्दी जुरत P Total नां कूने पता नहीं किना कर दो लुवक्तुर तो देखें ये हमारा बस इस तरह से हमने कर लेना बहुत नहीं गुनना इसको कवर करके किसी गरम जगा पर रख दूंगी ताकि ये थोड़ा फूल जाए तो फिर हम इसके बनाएंगे टर्किश प्रेड ये दूंगी प्लेट इसको मैं रखूंगे अब किसी वाम जगा पर त सारा हीटिंग का सिस्टम है तो यहां पर मैंने रख देना है इसको इसको मैं कर दूंगी बंद लो जी आटा ते सी राक्षडिया को सी जगाते इते तुसी वेख रहे हो एक पांडेची चिकन एते एक वेचे कीमा और हम मेरेनेट करेंगे चिकन को पहले ठीक है हमने ये गल इसमें डाली है ये क्रीम आवेख दो चम्चे तुसी क्रीम दे एदेवे चिपा देने ने जब वो आपने डाल दी ये खोड़ डबल क्रीम है तो नो वो खांडी भी पेज़े मैंने आजडा से ली थी आप भी लें जाके थोड़ा सा देही और डालोंगी एक चम्ची वेच पाव लून दी और एक चम्ची पाव क्रश चिली दी और है मेरा देल का दस एक चम्ची खंड दी भी पाद वाँच ये है पैपरीका स्मोकी पैपरीका पावडर दो चम्चे इसके आपने डाल दिये एनो दवेगा सोना जैर रांग और ये है विनिगर इसको भी आप डोल इसको हमने सब कुछ डाल के इस तरह से रख देना है और फिर ये देखें ये है सुमक सुमक जो है ये पता नहीं केड़ी डिश्च तरकिश डिश्च शायद होंदा है मैं तो पोल ली जाने है मिनों ते किसे कुट्राइन ना ने आंके इसमें फिर हम डालेंगे कैचप कैच कर लेना मैं कहा पहला मैं मिक्स करके जराइदा रंग वेख लवां के रंग के टैस होना पर मैंता अंदस्ता जे इन्नों तुसी एज़े डिप वी किदरे रखना है ना रोस्ट शिकन देनाल तो बहुत ही मस्यदार है इन्ने के टेस्टी बने है कि जिदी कोई हाद नहीं मै नाद चंगी रखी जाए ना उदे ते बर्न वाली हर चीज सोनी बर्न दी है बिलकुल इस सौस की तरह जो मैंने बनाई चिकन को मैरिनेट करके रख दिया फ्रिज में ए थे आया जी कीमा मैं के चला जाओं अच्छा कीमा हमने बनाने हैं इसके परजियन कबाब वो बनेंग इसमें पढ़ता है पार्सले इसमें तनिया नहीं पढ़ता यह देखें पार्सले की सोना सा गुच्छा एक प्याज मैंने ले लिया एक लेई शिमला मिर्च लाल सुए रंग दी और इस ता सब नो काट लेना है काटके तो फिर इसको जो है ना यह देखें मेरे पास है फू बस ते मशीना दा सहारा जड़ा है और लेना ही पेंदा है अच्छा लेके इस तरह बस फिर इनों चोड़ लेना चंगी तरह है दा पानी क्योंके कीमे देवेच ना फिर जले पानी चला गया नहीं था ते उनने जूणना को नी कबाबाने बढ़ना को नी तो मैंका चले इसमें अगेन मैं डालूंगे सुमक ये बड़ा ही जबरदस्त इंग्रीडियन्ट है और परजियन खाने में तो ये बहुत ज्यादा यूज होता है और ये शायद अनार का बनता है अच्छा नमक डालेया जिंजर कालिक डालेया इसके उपर ये भी कोई 500 ग्राम या 700 ग्रा आएगा और ये है स्मोकी फ्लेवर की पैपरी का पाडर ये भी इसमें हमने एक कटी स्पून डाला सूका तनिया इसको भी हम सूट देंगे इसके अंदर मैं कहनी आज शेय कोई छड़ी नहीं और ये जो हमने ग्रैंड करके नचोड नचाड के हमने रखावा था इसको हम करेंगे चलो भाई चूटे माया रज पूज जाया मायो पैणो अपने पांडे टींडे सांबलो मेरे पुतर दी गड़ी आईजे अब बुसा डे सानु है बड़ाई स्नांदी हूं दे सान अच्छा यहां पर देखें आप पांडे कितने पर गे हुए है ना पांडे बस ने प्यारते मुहबते जड़ाता डेकलो सारा काम करांदा है एक बीवी दा तुसी फर्जदा कर दियो एक माह उन दा हक और फर्जदा कर रहे हुं दियो एक पोईट्री शेयर का रही है जड़ी मेरी अपनी लिखी है तुसी भी सुना तर्म चंगी लगे गए बंद आँखें क कई दर्वाजें हैं दर्द दिल के इस घर में जहां सबर की चाबी से ताले लगते हैं इन दर्वाजों को कभी न खोलना के बरसातों में ये बंद भी तूटने लगते हैं थकन के चिर्चराहट से बदन के वो सब हिस्से फिर से दुखने लगते हैं आज जितने चेहरे सज आए थे अपने चेहरे पर वो सब फ़िर आंसों में धुनने लगते हैं ते आउरत अपनी जिंदगी जिना मुशिकलां टकलीफां तो गुजर दिये फिसिकली किनिया तकलीफां तो गुजर दिये उस दे बावजुद मुस्कुरा के सारा दिन अपने काम कार दिये ते मूंद कर गिली आँखें खो जाती हूँ ऐसी दुनिया में जहां मेरे सारे सपने सच्चे लगते हैं कि ने दियों नो सकून दिये फिर और ये एक मां का मैं कहती हूँ प्यार है जो वो अपनी फैमली के लिए करती है ते मैं आई एथे किचेंच मिनू चाई दिया शान हरियां मर्चा मैं किया कि मैं ना मर्चा नू बैंगना दे नाल ते टमाट्रा दे नाल इनना नूँ पोनी छड़ाज कि जड़ा एक को नाल बंदा साड़ के बांदा ना उदा फ्लेवर ही को शोर उन्दा तो मैंने यहां पे सारा कुछ इकठा जो है यहां पे इस तरह से इसमें सूट सिटा दिया और इसको इस तरह से मैंने का अब हम रखेंगे ओवन में और एविको एथे बीट रूट बीट रूट काटके मैं बढ़ा लगी सा सोना जैस सलाद और यह सालड भी बड़ा ही खुबसूरत बनता है इदेच पासले यूज उन्दा है और इदेच क्यूकंबर यूज होया इदेच प्यास दे कटे गए लच्छे बड़ी जबर्दस्त और आगे चलके आपको दिखाऊंगी यहां पर देखें यह हमारा रेड़ी हो गया और इसको मैं अब रखने लगी हूँ अवन के अंदर और एलो जी अवज गया प्यास नो इस तरह सी बरीक-बरीक काट लाँगे और काटके फिर हमने इसमें लेमन जो है वो न चोड़ना है यहां पर मैं ले रही हूँ कि इनुकेंदेने पार्सले पार्सले जड़ाना है हेल्थ वास्ते बहुत अच्छा है ताड़ी बॉड़ी ची बॉटर रेटेंशन होए ते तुसी इनुजड़ाना इस्तमाल करो अपने खाने ची बहुत ही अच्छा जहाना इसका असर होता है यह है सुमक सुमक को हम तूड़ देंगे इसके उपर और हमारा बहुत ही बहतरीन सा हो गया सैलड ते यार यह थे मैं आई किचिन चमै के चलो चावल भी होने पे ओऊई लवा क्योंके खाने दा जड़ाए टाइम नस्दी खानदा जानदा सी इन सब को क्या कहते हैं भूक लगी हो तो बस फिर कुछ नजर नहीं आनदा हाई यहां पर मैं बना रही हूँ यह तरकिश जो होती है ना तलवारा आईमीन सीखा यह मैंने बनाई लास्टाइम मैंने ही ना जिसे ली थी तो फिर इस दफ़ाल मंगडिया याद ही ने रही हैं मैं क्या कारी बना लिए यह मैंने काफी देखा टिक टॉक पे इदर उदर के इस तरह से सीखें बना लें तो बड़ाई सोने ता डे दे ते कबाब लाग जन दे ने अच्छा ए थे साड़े बताओं ते टमाटर ते हरिया मर्चा सब कुछ हो गया त्यार मैं कहा नो मैं लाम की शेप का इस तरह से देखें पेड़े की तरह गोल गोल को माना है आपने पढ़नी है सीखे एक हाथ में और इस तरह से दोनों हाथों से दबा के एक हाथ से अंगुटे की मदद से आपने बड़ा सुना इसके उपर लगा लेना है कबाब सुने सुने जिल लगे कबाब को देखें तियार करके रख दीए अब ये बने हैं दो तरह के I mean दो बैज मैंने बनाई एक मैं बनाना है ओवन दे विच और दूसरा मैंने बनाना है चल्ले के ओपर फ्राई पान के ओपर इत्थे थोड़ा जा ज़रा क्ठंडा मठ़ा मामला हो या ते मैं किया चलो इना नो चम्ची ते नाल में थोड़ा का फे फूला मा इते फिर सीखां ते मैं लांदी पर इसाजे तिक के इनने मी जाना है ओवन दे विच और ये ओवन में जाएंगी फिर हम अकसर खाना पकाते चीजें करते बजाहर थे बड़ी मसरूफ के अज की करना है ते कल की करना है ते बस जिंदगी ये देची पूरी हो जन्दी एते आवे खो एक खडोना लग गई ना फिर फूड प्रोसेसर एते चीजेड़ा बैंगन ते टमाटर ते हरिया मर्चां करश की तिया सन्द फूड प्रोसेसर चिपा के नमक पा के साड़ बालते नहीं के पर ठीकी साड़ ये थे फूड प्रोसेसर चिपा फिर चने और नमक डाल के ग्राइंड करके यहां तहीनी सौस है ये ये दे वी दो चमचे दे च डोल दो और फिर इसमें सूटें आप बरफ किटे लिया और आप इसको फिर चला दे मैं कहना आइस क् तरीके से कुछ बना लूँ बाबा गुनूज जो परजियन रेसिपी है वो ते फरेके इंज बनान देने तो मैंनो ते शेया कोई याद रहां दी नहीं को को किड़ा वदिया बढ़े आज हूं मस तो मैंने का मैं इसको अपने तरीके से बना लूँ खैर इन्ना का मिक्स कार अगे मिन्नू ते ना पता नहीं हूं आज गाल मैं कोशकार नहीं है मेरे मुच गाल कोई ने कल दी बच्चे भी हास देने के मामा आप क्या कह रहेंगी है फ्रेज़ दिया चीज़ां कांगी ओवन चराख दो ते ओवन वाली हां कांगी फ्रेज़ रादो अम लला बक्षी स देने सांथे एवे को एवे को ए मैं रखे चिकन तिका ओवन वेच पर ओवन दी सानु समझाई नहीं बाहराल एदा भी बेखांगे बाद चुकी करना एथे ना मैं जड़ा आटा गुन्या सी ना फ्लेट ब्रेड था तवे तेक एक साइड पकाके दूजी साइड जेड़ी ये न ओसी इस तरह ओवन चराह दिती है। यहाँ पर हमारा कबाब वेखो मैं फिर पुठा बोलन लगी साजे। नान जड़ा हो त्यार हो गया और इसके उपर हमने लगाया बटर एथे सडे। चावल भी बड़े वधिया पाक गए वेखो वकरे वकरे दाने निले पीले आई मीन पीले ते किये औरेंज ज़्या रांगे आहू वो हो गए त्यार बड़े सोने बड़े चावल इनमें कोई बटर कुछ इतना ज्यादा हमने इस्तमाल नहीं किया और इदना प्लें राइस ज जड़ा ना ओ आ जाएगा और यहां पर फिर ये वाले जो है ना कबाब मेरे हिसाब से अवन वाले थोड़े से ड्राई बने और चिकन तिका बहुत ही अच्छा बना लेकिन जड़े मैं पेहनते बनाए थोड़े जड़े तेल पाके उनकी तो क्या ही बात थी इनक्या मैं 10 आपको रिवियू देती हूँ तुसी भी एदेते ही बना यो ता नोना दी शकल दास दी पर ये कितने ही जबरदस्त ये लग रहे हैं तो ये थे साड़े त्यार हो गए सानक कबाब और मैं फिर लेकिया ये थे कि केंदेने पार्सले फिर पोल चल ली साँ पार्सले लेकिया और विखो हो मस हमारा कितना सोना आइस क्रीम जैसा बना हूँ एथे हूँ लगी जे प्लेटिंग और मिन्नू आपड़े ही चंगे लाग देने प्लेटर मेरा दिल कारदा है मेरे को सोनने दे चांदी दे पितल दे थालून जिना दे वेच मैं इस तरह खाना सेव करां और ज जैसे मेरे दिल चो निकल जाए ना कि एह मेरे मिन्नो नहीं मिलनी दे बन्दा सोच लेंदा वे यसी किते है जैसा करें वे रहे हमेशा मैं किती हूँ और जो लोग कभी मैं देखूं कि जे लोग कहां है और लोका नाल मेरी मुलाखात हो जैन दी बड़ी इंटरस्टिंग ग मेरे हजबन का दीमिन छेड़ देने के तू कहना हुना है चीज मेल जाए मैं एक एंज नहीं जिननी देड़ता का मेरे दिलों आवाज ना निकले किसे चीज वासते है वेखो मैं कहन दी पेसी जान मेरी सोनी जी तस्वीर खेच दो है सारा कुछ करना पेंदा न जिल्ले बंद वे खो मजाल कोई कबाब टुटाओ एक कोई हो एक खराब एडे सोने कबाब हमारे देखे निकले और यहां पे फिर मैंने इसके उपर तनिया तूड़ के और क्या कहते हैं सुमक तूड़ के इसको सोना सा त्यार कर दिया ते मैं किया बस जी पार्टी भी तियार बैठी सी वाली एथ ही ते मैं कहा हैंगा चीजनों नेटों वह इन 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 इए बहुत इना दा शुक्रिया एज चीज तती थवट फॉट फॉट लथके सदिपलेटे आज एक वारी ना जेक लेए बिण्मी से एदां फाल मेने तो लात आ चुर्णे» फ़ोहा कल आ दे उनटे चे जांचते, को नो में धुगें बेंकिव कना अ करादिनी घुलात आखर दे माचने स सकतव हां, और बुण्मार आप Πानी खोल आखरमी तो मैं बस फिर कॉली त्यार कीती हूं मस्दी ते सुना जा त्यार कीता कि कैंँ दे ने डिश त्यार कर दी पैसा मैंने का मैं जाके न हिना को देखे आउँ कि उधे बच्चे ना बढ़ा ही पसंद कार देने वसीम की वजासे उसका आना जरा मुश्किल होता है क्योंकि फिर जाहरे वोधी तबीयत ओना अफ उन्दी है तो मैं कहेंगे मैं जाके ना देखे आऊं ते खुशी उन्दी है अपने पहना परावानत से जाके दो दिल बड़ा कारदा चंगा खाना पकाया हूए दोस्तानों बलाओ पहना परावानों बलाओ पर मैं कहने नहीं है इते बंदा खाना पकान तो बात थे हूँ जे इंजो जान्दा को नो ऑक्सीजन भी लाग जेते एक ड्रिप भी लगी हूए ते बस फिर उस वेरे उठ्ण दे काबल हूए हिमत ही नहीं रह जान्दी ते बस जी अपने घर वाले यापके इस टैलेंट से फैजियाब होते हैं उनना दियो किसमत चंगी हूँ दिये जिननुसा डेवर गयां मामा पैना बीवियां लाब जान्दियाने के इस तरह के खाने बनाती है खलाती है ते आवे खो इते बस चली सा जमेहिना के घर और इत कि ऐसे चलेंगे देयां जहां कि बेहिने निया मेरे पैर चुक्वड़ रड़ गया मेरे देया चलते हैं आर आपको मिलते सब्सक्ति हैं एसिस शचुक भी है इस चलें इस कि जड़ें वहां कि त्रफ चलके मिलते हुएं जाकर थोड़ सुकून से बैट फिर एक ए यहां मै है एजी ऑन्हें पहते हैं नी मेहिसे की में आपकर वह आप्षे सब्सक्राइब हुआ है नहीं एक पहिए उर्च पांकर देखो यह हैं टको करके देखो प्राइड फिश कि अच्छी लगती है तुमस अच्छी लगती है तुमस अच्छी लगती है कहां लगी हुई है अगर मेरा जूते फील वाले इतने प्राइस है अगर मेरा अभी लेलू फर सेज्ट दिलूगी लेकिन अगर मैं ने लिए लिए फिर फूर्टी बांग अपर फिर फ्रस को थेटी सिक्स पांड का और फिर जो शुआ शान नहीं आद गए तो वेह तो वेह मच अपने ताया ने मच मीट आया ने तो बॉह तो तो बोलर रड़ ची एक्सरसाइज कारना है सारी है तो तो बोलिया भी का टकर या कर्या ओदरी माड़ा ही जाना है दो जा और ऑफीज, पाड़ी में अदैसे कारी लेर भाएणा, आप्सुप आ जा जा कि आए आजा दू हाजा, आजा जा कि आजा आजा, आजा जा कम आजा, जा कृणा, जा जा कि आजा जा कि आजा है, जै तु एना ना बोल दा, या पाम नो बजाणी से चीर मैं ज़सा, जो फिर मुझे मैसीज कर दे ना, बता दे ना, ठीक है मैं वेट कर दे हम जरूर करूंगा मैं जो बबाब में पापको सेंगे ना इसमे दो देना, और ना गाल कर देदी अच्छा दो साल वेट कर रहा था चलो कि अला फीज weasher लोड गैड अला फीज घर आकर फिर मैंने का कि चलो जी हुनजडा इन्ह आज खिलारा पाया नुँ समेटा तो यहां पिर मैंने डिश वॉशर लोड़ किया पलाओ जैदा वक्षारा जड़ा मेरे पांडे तो चाड़दा नहीं थे तो बगार भी जिन्दगी जड़ी है बड़ी मैं करी यह मजलूम हो जानी से तो सिंक जो है इसको साफ किया मैंने अच्छी तरह से साफ सिंक जड़ा नहीं बड़ा सुना लाग दा तो बस फिर मैंने का मैं खाना सारा समेट लूँ फ्रिच राह दमा चीज़ां ते एजड़े बरतन पर एने एजड़ियां मैं तश्तरियां सजाईयां सण इनन हुन जाके तो वाँ यहां से सारा वर्क्टॉप साफ किया खाने को लगाई कलिंग फिल्म जिनादे टकने निसन यह फिर जाएगा फ्रिज में जो चीज़ें ड्रोज में जाने वाली थी उनको ड्रोज में रखा हर चीज़ का अपनाएं के घर होता है और हर चीज़ अपने घर में ही अच्छी लगती यह थे बस फिर थोड़ी आज़ यह अंदेच क्या रहागी है यह थे मैं क्या विक हो इत्थे काम करना पैंदा जे कलिया अपनी मदद आपके तहत को रॉलाश इनसाफ करके बरतन धो के सब कुछ हुआ तमाम और मैं क्या बस सुन चलिए जाए जा के थोड़ी रेस्ट करिए क्योंकि आज का दिन था बहुत ही लंबा आई होप आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा कॉमेंट्स में जरूर बताएए दौा में याद के कि जिए अलाव